हेलो दोस्तों, welcome back to apps update YouTube channel. दोस्तों अगर आपके पास डीएसएलआर है और डीएसएलआर में आप जो mic है, जैसे कि मेरे पास देख सकते हो ये जो mic है, इस mic को अगर आप डीएसएलआर में connect करना चाहते हो तो कैसे कर पाओगे, इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप बहुत लोग ये सोचते हैं कि डीएसएलआर में mic नहीं connect होता है, क्योंकि जो बया mic है वो तो सिर्फ हजार रुपया के अंदर मिल जाता है, लेकिन बहुत लोग करते हैं क्या है, डीएसएलआर में mic connect करने के लिए बीस हजार तीस हजार का रोड खरीदते हैं, फिर और भी ऐसे ब्लूटूथ mic है जो खरीदते हैं। तो इतना हाई प्राइस में सबका लेने का तो होता नहीं है। तो आज मैं बताऊंगा जो मेरे पास ये mic है ये सही तरीके से डीएसएलआर पे कैसे connect कर सकते हो और सही तरीके से कैसे वर्क करेगा। mic का कुछ सेटिंग करना है डीएसएलआर में, और ये सेटिंग क्या है, किसी भी डीएसएलआर पे ये सेटिंग होगा। तो इस वीडियो को दोस्तों शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही चैनल Apps update में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम के चले देखते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड।
दोस्तों मैंने नया नया डीएसएलआर लिया और अभी मुझे mic kaise connect करना है आपको मुझे पहले नहीं आता था, लेकिन अभी मैं आपको भी सिखा रहा हूँ क्योंकि आपको शायद ये प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आप यूट्यूब में वीडियो वगैरह बनाते हो या कभी डीएसएलआर लिया तो उसमें आप mic connect करना चाहते हो लेकिन mic connect नहीं हो रहा है, तो उसमें आपको mic connect तभी होगा, कुछ सेटिंग करना है डीएसएलआर में। जैसे कि अभी देख सकते हो मेरे पास, आपको बताता हूँ, ये बोया का mic है। तो ये बोया का mic तो बहुत फेमस है, आपको भी पता है। तो अभी आपको करना क्या होगा, सिंपली mic लगाने से पहले आपको आपके डीएसएलआर पे एक सेटिंग करना होगा। सिंपली आपको डीएसएलआर का ऊपर देखो यहाँ पे वीडियो का ऑप्शन आएगा, तो अगर आपका ये ऑटो रहेगा इस तरफ से, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, वीडियो बनाने के लिए ये वीडियो में सिलेक्ट करना होगा। कर देने के बाद ये इस वीडियो का आएगा तो चॉइस मोड आएगा, तो ओके कर देना है, इसमें चॉइस मोड पे क्लिक करना है, फिर ओके कर देना है, ठीक है। कर देने के बाद इस तरह से वीडियो आएगा। फिर आपको करना क्या होगा, मेनू में जो डीएसएलआर है डीएसएलआर में देखना मेनू आएगा, तो मेनू में क्लिक कर देना होगा, ठीक है। तो इसी मेनू वाला जो ऑप्शन है, इसी मेनू में जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कैमरा के जगह पे एक नंबर पे आएगा देखो, और यहाँ पे साउंड रिकॉर्डिंग, तो यहाँ पे इसी साउंड रिकॉर्डिंग में आपको यहाँ पे क्लिक कर देना होगा, ठीक है। साउंड रिकॉर्डिंग पे अगर आपका डीएसएलआर टच है तो यहाँ पे डायरेक्टली टच से क्लिक कर सकते हो, अगर टच नहीं है तो ये जो मिडिल वाला सेट देख रहे हो इसी सेट पे क्लिक कर देना होगा। कर देने के बाद साउंड रिकॉर्डिंग ऑटो आएगा, तो आपको यहाँ पे फिर से मिडिल पे क्लिक करके यहाँ पे ऑटो की जगह मैनुअल, मैनुअल करने के लिए वो ऊपर का जो ऊपर का ये बटन है, नीचे करोगे तो नीचे आएगा, ऊपर करो तो ऊपर जाएगा, साइड ये आएगा, और मिडिल का जो है ये सेट है, तो आपको नीचे करके मैनुअल जो है इसको करके सेट कर देना है। और ये मैनुअल जैसे करोगे फिर रिकॉर्डिंग लेवल, इसमें भी एक सेटिंग करना है, तो रिकॉर्डिंग लेवल पे क्लिक करना होगा। कर देने के बाद यहाँ पे देख सकते हो जो कि है, तो अभी आपको ये जो साइड बार है, साइड बार थोड़ा ये इसको थोड़ा ये नॉइस इस तरफ से दोनों के बीच में रखना है। ये देखो रख देने के बाद फिर मिडिल पे सेट कर देना है, ठीक है। सेट कर देना फिर विंड फिल्टर मतलब है नॉइज़ कैंसलेशन, जो ये बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप वीडियो बना रहे हो, कोई बाहर से नॉइज़ हो रहा है, आवाज़ आ रहा है, तो इसको विंड फिल्टर ऑटो रहता है, तो ऑटो पे क्लिक करके आपको बस डिसेबल कर दो, बस इतना सेटिंग करना है, ठीक है। इतना सेटिंग करने के बाद फिर अभी फिर से ये वीडियो में क्लिक करो। क्लिक कर देने के बाद अभी दिखाता हूँ, ये देखो मैंने ऊपर क्लिक किया, जो मेरा mic है अभी मैं mic लगाता हूँ। और dslr me mic लगाने के लिए सिंपली देखना mic का ऑप्शन दिया गया है हर dslr में, इस तरह से mic लिखा हुआ रहता है, ठीक है। तो आप मेरा इसके पीछे है, शायद आपका अलग जगह पे होगा लेकिन होगा ज़रूर, जैसे कि देख सकते हो। तो ये जो बोया का mic है, तो अभी मैं ये बोया का mic लगा लेता हूँ। और जैसे ही mic लगा लिया, और mic लगाने के साथ साथ ये देखो mic का ये कनेक्शन का आ चुके हैं। तो अभी यहाँ पे और एक सेटिंग करना है, जो आपका बोया mic है यहाँ पे ये जो स्मार्टफोन में दिया हुआ होगा, अगर आपका स्मार्टफोन में दिया होगा तो आपको यहाँ पे जो कैमरा का ऑप्शन देख रहे हो, ये ऊपर जो कैमरा है कैमरा को सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। ये कैमरा को जैसे सिलेक्ट करोगे फिर अभी आपको मेनू पे क्लिक करना होगा, ठीक है। इसी तरह से फिर से मेनू पे क्लिक कर देना होगा। कर देने के बाद अभी देखो ये आएगा। फिर आपको करना क्या होगा, जो आपका mic है mic को मुंह के पास, मतलब जो आपका मुंह है बिल्कुल मुंह के सामने ले जाके वॉइस रिकॉर्डिंग करना है, फिर हो जाएगा। जैसे कि अभी मैं दिखाता हूँ, ये देखो इसको रिकॉर्ड करता हूँ, जैसे रिकॉर्ड पे क्लिक किया तो रिकॉर्ड हो रहा है। तो अभी जो ये mic है ऐसे दूर से कहूँगा तो रिकॉर्ड नहीं होगा, बहुत लोग ये गलती करते थे, इसलिए मुँह के पास ले जाओ, मुँह के पास जितना ले जाओगे फिर रिकॉर्ड होगा, ठीक है। फिर इसी तरह से जो है आप dslr पे mic connect कर सकते हो, क्योंकि बहुत लोग सोचते हैं कि dslr me mic connect नहीं होता है, लेकिन कुछ सेटिंग करना पड़ता है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया।
तो जैसे कि अभी मैंने आपको लाइव टू लाइव दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से आप आपके dslr पर इसी तरह से ये जो mic है, जैसे मैं कह रहा हूँ, ये mic को आप भी आपके dslr पर connect कर सकते हो। तो अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से अभी सब्सक्राइब करके उसके साथ जो बेल है ऑल वाला बेल पे दबा के जरूर रख देना। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दोस्तों आपसे अगले दिन अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहो, जय हिंद।